Audio Jungle.
Good morning दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं missing नंबर से रिलेटेड reasoning. ठीक है, तो क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखिए और जो राइट आंसर है उन राइट आंसर को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे कि पहला यहाँ पे दिख रहा है नंबर है आपका फोर, फाइव, सेवन और सिक्सटी सेवन। इन चारों में से कोई ऐसा कॉम्बिनेशन है जिससे फिफ्टी नाइन आ जाए। ठीक है, सेम वहीं पर अगर बात किया जाए तो सेवन, सिक्स, इलेवन और नाइन के कॉम्बिनेशन से ट्वेंटी नाइन आएगा एंड थ्री, फोर, सेवन और ट्वेल्व के कॉम्बिनेशन से इन बॉक्स को क्या करना है, फिल करना है। ठीक है, तो अगर इन चारों के कॉम्बिनेशन देखा जाए तो इन दोनों को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं और इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और उसके बाद सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। अब क्या करना है, दोनों को ऐड कर देना है। ट्वेंटी फोर और थर्टी फाइव कितना आएगा, ये नाइन और ये हो गया फाइव। ठीक है ना, तो आ गया बीच वाला नंबर। बस क्या करना है, मल्टीप्लाई करके ऐड करना है। सेकंड वाला भी चेक कर लेते हैं। ठीक है, सेवन और नाइन का मल्टीप्लाई कितना आता है, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, राइट। और फिर वहाँ वहीं पर देखा जाए इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स। अब दोनों को क्या करना है, ऐड करना है। ऐड करने पर कितना निकल जाएगा, तो नाइन और सिक्स और नाइन हो जाएगा आपका थ्री नाइन हो जाएगा और six six twelve one twenty nine. अब वन ट्वेंटी नाइन बीच में है, ठीक है ना, one twenty nine. Same process आगे यूज करना है। क्या करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और इन दोनों को भी मल्टीप्लाई करना है और लास्ट में ऐड कर देना है। तो बताइए उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, फोर और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो आया आपका ट्वेल्व, ठीक है ना। और सेवन और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, सेवन ट्वेल्व जा या फिर ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर। अब क्या करना है, दोनों को ऐड कर देना है, ठीक है ना। दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, तो फोर और, अ, टू सिक्स आएगा और ये हो गया नाइन। मतलब कुल मिला के यहाँ जो आंसर आएगा वो आएगा आपका नाइन्टी सिक्स, ठीक है, नाइन्टी सिक्स यहाँ पे आंसर आ जाएगा। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि फाइव, नाइन और फोर्टीन, ठीक है ना, इन तीनों में कोई ऐसा कॉम्बिनेशन है जो आगे वही कॉम्बिनेशन अप्लाई होगा और इसी कॉम्बिनेशन से हमें ये क्वेश्चन, ये फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है। ठीक है, तो देख लेते हैं फाइव, नाइन और फोर्टीन के बीच में क्या ऐसा कॉम्बिनेशन है। ठीक है, अगर हम देखेंगे नाइन और फाइव को ऐड करके, ठीक है, नाइन और फाइव को अगर हम ऐड करते हैं तो कितना आता है, नाइन और फाइव हो गया आपका फोर्टीन, ठीक है। वहीं पर अगर देखेंगे सिक्स और सिक्सटीन, सेवन और सिक्सटीन को अगर हम ऐड करते हैं तो यहाँ पर कितना आता है, यहाँ पर आता है ट्वेंटी थ्री, ठीक है। सेम अगर हम फोर्टी सिक्स और इलेवन को ऐड करेंगे तो यहाँ पर जो आएगा वो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, बस ऐड करना है, ठीक है। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका है जैसे कि ट्वेंटी फाइव, इलेवन, टू और टेन, इन चारों के कॉम्बिनेशन से ट्वेंटी फोर हुआ है, ठीक है ना। सेम है फिफ्टी, ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व और ट्वेंटी फाइव और इनके कॉम्बिनेशन से आपका यहाँ पे फिल करना है और वही कॉम्बिनेशन यूज होने वाला है इन बॉक्स में, ठीक है ना। तो ऐसा कौन सा ऐसा कॉम्बिनेशन है जिसके थ्रू से बीच वाला जो होगा फिल इन द ब्लैंक्स को भरा जाएगा, ठीक है। आप लोग सोचिए इसका राइट आंसर बोलिए। अगर देखा जाए ट्वेंटी फाइव और इलेवन, ठीक है ना, इन दोनों को क्या करते हैं, ऐड करते हैं, ठीक है, इन दोनों को ऐड करते हैं और टेन और ट्वेल्व को भी ऐड करते हैं। तो ट्वेंटी फाइव और इलेवन कितना हो जाएगा आपका, थर्टी सिक्स हो जाएगा, और टेन और ट्वेल्व कितना हो जाएगा आपका, टेन और टू ट्वेल्व हो गया। अब इन दोनों को थर्टी सिक्स और ट्वेल्व को माइनस कर देते हैं। अगर इन दोनों को माइनस करेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा। मतलब क्या करना है, ऐड करके और माइनस कर देना है। सेम यहाँ पर फिफ्टीन और ट्वेंटी फोर को ऐड करेंगे तो आपका आएगा सेवेंटी फोर, ठीक है, सेवेंटी फोर। और नीचे ऐड करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी सेवन। अब दोनों को क्या कर देना है, माइनस कर देना है। अब माइनस करने पर कितना आएगा, थर्टी सेवन और सेवेंटी फोर को थर्टी सेवन से माइनस करेंगे तो यहाँ आएगा मेरा थर्टी सेवन ही आएगा, ठीक है ना। चलिए अगला इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या वही रूल अप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा, क्योंकि तीनों में तो एक जैसा रूल अप्लाई होना चाहिए ना। एक अगर इसमें अप्लाई होगा और इसमें अप्लाई नहीं होगा तो फिर हम इस बॉक्स को इस तरह का रूल से अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको चेक कर लेते हैं तीसरा वाला। तो पाँच और चार कितना हो गया आपका, नाइन हो गया, और आ, पाँच और आठ कितना हो गया, पाँच और तीन आठ हो गया, और नाइन को अगर हम एट से माइनस करेंगे तो वन आएगा और बीच में यहाँ वन ही है, ठीक है। यानी कि जो कॉन्सेप्ट हम लोग सोचे थे वो राइट है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.